जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ncc way में। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों ने ncc Special Entry scheme 57 में फॉर्म भरे थे तो आपके मन में कुछ सवाल आ रहे थे, जैसे कि Shortlist का Mail कब आएगा और ssb interview कब होगा। इसी बेसिस पे आप लोग कंटिन्यू कमेंट्स कर रहे थे। तो फाइनली आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आप लोगों के डाउट्स क्लियर करूंगा कि इसका Shortlist का Mail कब आएगा, एग्जैक्ट डेट आप लोगों को मैं बताने वाला हूं और इसका इंटरव्यू कब होगा इस पर भी मैं आप लोगों को डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो जल्दी से वीडियो को कर दीजिए लाइक, और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ncc से रिलेटेड आप लोगों को A to Z information ncc way channel में देखने को मिल जाता है। कोई भी गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट सेक्टर जिसमें ncc कैडेट्स को पहले प्रेफरेंस या बोनस मार्क्स दिया जाता है, उसका डिटेल आप लोगों को इसी चैनल के माध्यम से देखने को मिलता है। तो चलिए सबसे पहले आप बात कर लेते हैं Shortlist का Mail कब आएगा। तो आप लोगों को मैं इन्फॉर्म करना चाहूँगा, अभी चल रहा है अगस्त और सितंबर के एंड, एंड ऑफ सितंबर आप लोगों को इसका Shortlist का Mail देखने को मिल जाएगा। ध्यान रखोगे सितंबर में आप लोगों को कंफर्म Shortlist का Mail आ जाएगा, जिसको हम लोग कॉल, अ, लेटर बोल सकते हैं, कॉल आया है ऐसा बोल सकते हैं ssb interview के लिए। उसके बाद आपका जो ssb interview है वो कब से कब तक कंडक्ट होगा तो आप लोगों के नोटिफिकेशन में मेंशन है। और हर साल का जो रूटीन रहता है इनका वो रहता है अक्टूबर से, अक्टूबर से जनवरी के बीच। ध्यान रखोगे अक्टूबर से जनवरी के बीच रहेगा। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी, तीन महीना के अंदर में आप लोगों का जो ssb interview का जो डेट्स हैं वो कंप्लीट होंगे, जो ssb interview है वो कंडक्ट होंगे। अब ये ध्यान रखना है अक्टूबर से जनवरी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये एक ही स्लॉट एक ही दिन में सबका इंटरव्यू कंडक्ट नहीं होता, अलग-अलग स्लॉट खुलते हैं, लगभग बारह स्लॉट खुलते हैं, बारह स्लॉट। और बारह स्लॉट में आप लोगों को पता होगा ssb interview का जो ड्यूरिंग है वो पाँच दिन का रहता है। तो पाँच बारह साठ, साठ दिन का तो यही हो जाता है। और एक स्लॉट से एक स्लॉट से दूसरा स्लॉट जाओगे तो आप लोगों को बीच में एक या दो दिन का गैपिंग देखने को मिलता है। इसी, इसी वजह से ये जो इंटरव्यू है वो दो से ढाई महीना, कभी-कभी तीन महीना तक कंडक्ट होते हैं। उस बीच में आप लोगों को कोई मैंडेटरी डेट सेलेक्ट करने रहते हैं, कैसे सेलेक्ट करना है, Shortlist का Mail कैसे आएगा, ये सभी चीज़ें मैं आप लोगों को आगामी वीडियोस में बताते रहूँगा ncc way चैनल के माध्यम से। तो दो मेन डाउट्स आप लोगों के क्लियर हो गए कि Shortlist का Mail कब आएगा। तो अब मैंने आप लोगों को बताया सितंबर में ही आ जाएगा आप लोगों को Shortlist का Mail, और इंटरव्यू है जो आप लोगों का अक्टूबर से जनवरी के बीच चलेगा। उसके बाद आते हैं तीसरे पॉइंट पे है जो है डॉक्यूमेंट लिस्ट का। आप लोग ssb interview देने जाते हो तो आप लोगों को काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स कैरी करने रहते हैं, तो इसके लिए मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि उस वीडियो में मैं ना सिर्फ आप लोगों को डॉक्यूमेंट लिस्ट बताऊंगा बल्कि वो डॉक्यूमेंट्स कहाँ से और कैसे कलेक्ट करने हैं ये प्रोसेस भी आप लोगों को बताऊंगा। इसीलिए इसका एक मैं अलग से वीडियो लाने वाला हूं जो डिटेल में रहेगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। जय हिंद।